दोस्तों मैं पहुचा हूँ पंजाब के दीदारे वाला गाउं में और यहां शुरू होने वाला है एक ऐसा OMG मुकाबला जो मैं बेट लगाता हूँ आप में से किसी ने कभी भी नहीं देखा होगा इस गाउं में वक्त के साथ साथ सब कुछ आगे बढ़ रहा है और आप सोच रहे होंगे कि ट्रैक्टर ट्रॉली जो रिवर्स में क्यों जा रही है एक चुली इस गाउं में होने वाला है एक पेहग यूनिक मुकाबला ट्रॉलीबैक रेस और आज है मुकाबले का दिन ट्राइवर अपने ट्रैक्टर ट्रॉली को 50 मीटर लंबे और नौक फुट चौड़े ट्रैक पर रिवर्स करके ले जाता है। और जो सबसे कम टाइम में फिनिश लाइन क्रॉस करता है वो होता है विनर। ट्रैक्टर के साथ दोनों तरफ दो रैफरी चलते हैं। क्योंकि रेस के दौरान कोई भी टायर साइड लाइन पर आता है तो रेसर हो जाता है डिस्कॉलिपाई। ट्रॉली रिवर्स करना अक्चुली एक स्किल्फुल काम है। कोई भी गाड़ी रिवर्स करने में स्टेरिंग राइड घुमाओ तो गाड़ी लेफ्ट जाती है और लेफ्ट घुमाओ तो राइड जाती है। लेकिन ट्राक्टर ट्रॉली में ऐसा नहीं है, इसमें स्टेरिंग के आक्शन का डिलेड रियक्शन होता है और उसी तरफ होता है जिस तरफ स्टेरिंग घुमता है और इसकी बजा है ये टिविट पॉइंट जहांपर ट्रॉली और ट्रैक्टर जुड़ते हैं और ट्रॉली मानों ऐसे काम करती है जैसे उसका अपना दिमाग हो और इस सेंसिटिव कंट्रोल को अनकंट्रोल होने से बचने के लिए चाहिए सही अंदाज़ा जो आता है एक्स्पीरियंस है इतने घुमावदार एक्स्पीरियनेशन के बाद यार मेरा तो सर ही घुम गया आईए देखते हैं इस रिवर्स रेस के मैदान में कितने सिकंदर उतरे हैं और सीथी के साथ ट्रैक्टर को डाला रिवर्स गेर में अरे लेकिन भाई साथ इतना स्लो क्यों चल रहे हैं फुड़ा फास चलिये क्योंकि जो जल्दी पहुंचेगा वो जीतेगा पाजी तुस्ती एक्स्पीरियंस लग रहे हो दिखा दो अपना कमार और ट्रॉली चल पड़ी उल्टी कली इसी के साथ बिना फाउल किये फिनिश लाइन क्रोस ये काफी अच्छा जा रहे हैं स्टेरिंग को अच्छा कंट्रोल करते हुए लेकिन पिछला टायर साइड लाइन पे तो टच हो गया ये मुकाबला देखने में मज़ेदार है पर खेलने में आसान नहीं यहां के सर्पन जी ने हमें बताया की ट्रॉली बैक रेस की शुरुवात कब हुई अज तो अठधास साल पेला समाद पाई दे वेचे ट्रॉली बैक लाग दे वेख्यां सी पहले तो गाउं में कुछ ही बंदे ट्रॉली बैक करने में माहिर होते थे पर जब से लोगों को रेस का चस्का लगा है बंदे दूसरे शेहरों में जाके ट्रॉफी जीत के आते हैं हर्वीर सिंग ने भी ट्रैक्टर को डाला बैक गियर में और जेट की रफतार से भगाया और ये कर दिया कमाल विना फाउल किये ट्रैक्टर फिनिश लाइंग के बाहर तो इस रेस में ट्रॉफी जीतने की होड लगी है गुर्परीत ये चैंपियंशिप कई बार जीप चुके हैं पर क्या आज उनकी रफतार काम कर पाई दी और ये कोली की तरह अपने ट्रैक्टर को डढ़ाते हुए ये फिनिश लाइन के बाहर अर्गनाइजर्स ने टाइम कैलकुलेट कर लिये हैं और विनर्स डिसाइड हो चुके हैं थर्ड नंबर पे हैं हरवीर सिंग सेकेंड नंबर पे हैं सर्बजीत सिंग और पहले नंबर पे हैं गुर्फ प्रीट सेंग जिस ट्रैक्टर ट्रॉली का इस्तिमाल पंजाब के लोग अपने कामों के लिए करते हैं उसी से बना एक OMG Sports Event ऐसा स्पोर्ट जिसमें जीतने का जोश तो है ही साथ ही महौल में घुलती है ऐसी मस्ती जिसमें सब जोब उठते हैं